सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स पोको और सैमसंग की तरफ से। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। एक है सैमसंग का M31s जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर मोबाइल है अभी सैमसंग का। दूसरी तरफ है Poco M2 Pro जो आपको मिलता है सत्रह हज़ार में, सैमसंग है साढ़े उन्नीस हज़ार का। तो दोनों में ढाई हज़ार का फ़र्क है। चलिए देखते हैं सत्रह हज़ार में Poco M2 Pro के साथ क्या-क्या मिलता है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद दिया गया है ये नॉर्मल क्वालिटी में कवर। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो टाइप सी केबल का सपोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है, तो चार्जर तो इसके साथ आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। ये सारा सामान दिया गया है Poco M2 Pro के साथ सत्रह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको काफ़ी अच्छे ही मिलते हैं, चार्जर भी बहुत अच्छा है, डेटा केबल की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी मिल जाती है, टाइप सी केबल भी है। बाकी दोस्तों ईयरफोन्स तो आपको आजकल किसी भी मोबाइल के साथ देखने को नहीं मिलते, होते तो काफ़ी अच्छा रहता। चलिए देखते हैं अगर आप ढाई हज़ार और ज़्यादा खर्च करते हैं सैमसंग के M31s पे तो उसके साथ आपको क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं इस मोबाइल को, इसमें भी आपको सबसे पहले ऊपर की तरफ लगा हुआ मिलता है कुछ इस तरीके से एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। कमी यह है इसके साथ आपको कवर नहीं दिया गया, वो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये डेटा केबल, इसकी लेंथ थोड़ी सी मुझे कम लगी, बाकी दोस्तों क्वालिटी इसकी भी काफ़ी अच्छी है और इसके साथ आपको type C to type C cable दी गई है। दोनों तरफ इसमें टाइप सी पोर्ट है। चार्जर में भी आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये ब्लैक कलर में चार्जर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अब दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसमें भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक पच्चीस वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो ये सारा सामान दिया गया है सैमसंग के साथ। देखा जाए तो दोस्तों दोनों मोबाइल्स के साथ आपको बहुत बढ़िया ही सामान मिलता है, लेकिन Poco M2 Pro की कीमत ढाई हज़ार कम है और उसके साथ आपको फास्ट चार्जर और ज़्यादा बेटर मिल जाता है कम कीमत में ही। तो इस चीज़ में Poco M2 Pro ज़्यादा बढ़िया है। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों डिज़ाइन आपको कुछ इस तरीके से मिलता है। Poco M2 Pro में आपको ग्लास लुक दिया गया है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ, तो इसमें आपको डिज़ाइन की क्वालिटी बहुत अच्छी दी गई है, स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको नहीं मिलती। वहीं दूसरी तरफ सैमसंग के M31s में आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है जिसमें आपको स्क्रैचेस की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। दोस्तों लुक वाइज तो डिज़ाइन दोनों के ही बहुत अच्छे हैं। Poco M2 Pro का ब्लू कलर भी काफ़ी अच्छा है और सैमसंग का कलर भी आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, लेकिन क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है Poco M2 Pro की ही। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Poco M2 Pro में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का।
इसका फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वहीं दूसरी तरफ सैमसंग के M31s में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा चौंसठ मेगापिक्सल का है, दूसरा बारह मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं पाँच पाँच मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है बत्तीस मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको सैमसंग के M31s में भी बहुत अच्छी दी गई है। कैमरे के अंदर ये दोनों मोबाइल्स काफ़ी बढ़िया हैं, लेकिन और ज़्यादा अच्छा आपको मिल जाता है सैमसंग। कैमरे को लेकर सैमसंग का M31s ज़्यादा बढ़िया है Poco M2 Pro से। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है तो सैमसंग के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस दी गई है, आप ये मोबाइल ले सकते हैं। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होने की वजह से मुझे डिज़ाइन में Poco M2 Pro ज़्यादा बेटर लगा। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो सैमसंग के अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है 6.5 इंचेस की और Poco M2 Pro के अंदर आपको डिस्प्ले दी गई है 6.67 इंचेस की। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर आपको और ज़्यादा बड़ा मिल जाता है Poco M2 Pro। थोड़ा सा फ़र्क है, ये मोबाइल आपको और ज़्यादा अच्छा मिल जाता है डिस्प्ले साइज़ को लेकर। लेकिन दोस्तों सैमसंग में सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, Poco M2 Pro में IPS display है। अब डिस्प्ले की क्वालिटी किसकी अच्छी है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो सैमसंग में आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। आप ऊपर नीचे स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं और Poco M2 Pro में आपको इस तरीके से ऐप ड्रॉर दिया गया है, आप ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। अंदर से तो वैसे दोनों मोबाइल्स चलाने में काफ़ी अच्छे लगते हैं, लेकिन ज़्यादा बढ़िया लगता है सैमसंग ही। यूज़र इंटरफेस इसका ज़्यादा बेटर है। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब दोस्तों दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको पंच होल कैमरा दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है बीच में, लेकिन अगर आप कैमरे का साइज़ देखेंगे तो आपको और ज़्यादा छोटा मिल जाता है सैमसंग के अंदर। तो ये चीज़ इसमें और ज़्यादा अच्छी है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले के अंदर जो आपको एजेस बेजल्स दिए गए हैं वो वैसे तो दोनों में काफ़ी कम है, लेकिन और ज़्यादा कम मिल जाते हैं सैमसंग के डिस्प्ले में। बाकी अगर आप क्वालिटी देखेंगे डिस्प्ले की तो वो भी आपको सैमसंग में ज़्यादा अच्छी दी गई है। तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर तो Poco M2 Pro ज़्यादा अच्छा है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है डिस्प्ले की क्वालिटी और डिस्प्ले का डिज़ाइन जो आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है सैमसंग में। तो डिस्प्ले को लेकर सैमसंग M31s ज़्यादा अच्छा है Poco M2 Pro से। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों में सिम की ट्रे दी गई है। अच्छी चीज़ ये है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं, ये दोनों में खूबी है। साइडों से आपको बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा बेटर मिल जाती है Poco M2 Pro की। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स, उसी की ठीक नीचे पावर के बटन्स और दोस्तों फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों ही मोबाइल्स में आपको साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर, बैक पैनल पर नहीं मिलता। तो दोस्तों इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स एक जैसे हैं। इसके अलावा ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में मिल जाता है नॉइस कैंसिलेशन माइक। बाकी Poco M2 Pro में आपको IR blaster भी दिया गया है लेफ्ट साइड पर, तो इससे आपका MI remote आराम से काम कर जाएगा। टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं, इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है छः जी बी की रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी की इंटरनल स्टोरेज। एक सौ जी बी में से सैमसंग के अंदर आपको दी गई है एक सौ सात जी बी के आसपास, Poco M2 Pro में आपको मिलती है एक सौ आठ जी बी के आसपास। तो एक डेढ़ जी बी का ही फ़र्क है, ज़्यादा खास फ़र्क नहीं है इन दोनों मोबाइल्स में। बाकी दोस्तों Poco M2 Pro इस चीज़ में ज़्यादा अच्छा है, इसकी कीमत भी ढाई हज़ार कम है और रैम और स्टोरेज भी आपको सैमसंग की तरह दी गई है। इसके अलावा दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है, एंड्रॉइड टेन। इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। रिसेंट एप्लीकेशन के विंडोज़ में आपको दिखा देता हूँ, सैमसंग में और प्रॉपर बड़ी दी गई हैं। तो दोस्तों यूज़र इंटरफेस के अंदर तो सैमसंग ही ज़्यादा अच्छा है, अंदर से चलाने में यही मोबाइल ज़्यादा बेटर लगता है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो Poco M2 Pro के अंदर आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की। इसके अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ सैमसंग में आपको बैटरी दी गई है छः हज़ार एम एच की। इसके अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में ये दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, लेकिन और ज़्यादा अच्छा है सैमसंग का M31s। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो सैमसंग के अंदर आपको मिलता है एक्सिनोस का nine six double one processor और वहीं दूसरी तरफ Poco M2 Pro में आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी प्रोसेसर। अब देखिए, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए, हैंग होने की दिक्कत आपको बहुत कम चाहिए, तो Poco M2 Pro इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा अच्छा है। प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन से लेना चाहिए कौन से नहीं। तो सबसे पहले मैटर ये करता है कि आपको पोको पे ज़्यादा भरोसा है या फिर सैमसंग पे। इसके बाद जो आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए, अगर आपको अच्छा डिज़ाइन चाहिए तो डिज़ाइन में वैसे दोनों अच्छे हैं, लेकिन क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है Poco M2 Pro की, तो आप Poco M2 Pro खरीदिएगा अच्छे डिज़ाइन के लिए। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी ज़्यादा, तो आप सैमसंग लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आपको फास्ट चार्जर अच्छा चाहिए तो आपको कम कीमत में Poco M2 Pro के साथ ही ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरा भी आपको सैमसंग में ज़्यादा अच्छा दिया गया है, आप यही मोबाइल लीजिएगा। और अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, तो भी आप सैमसंग खरीदिएगा, इसके डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है। और अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का यूज़र इंटरफेस, तो वो भी आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है सैमसंग में ही। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर ज़्यादा, तो मैं आपसे कहूँगा आप Poco M2 Pro लीजिएगा, परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी मिलेगी लॉन्ग टर्म बेसिस पे। तो देखा जाए तो Poco M2 Pro में दो चीज़ें बहुत अच्छी हैं, एक तो अच्छा डिज़ाइन, दूसरा अच्छा प्रोसेसर। वहीं दूसरी तरफ सैमसंग में आपको चार चीज़ें बहुत अच्छी मिल जाती हैं, एक तो बहुत अच्छी बैटरी, दूसरा अच्छी डिस्प्ले, तीसरा अच्छा कैमरा और चौथा अच्छा यूज़र इंटरफेस। बाकी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में वैसे ज़्यादा बेटर सैमसंग ही है। अगर आप परफॉर्मेंस के साथ थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं तो आप सैमसंग ले लीजिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा बाकी हर चीज़ के अंदर। बाकी Poco M2 Pro ही अगर आपको पसंद आया तो मैं आपसे कहूँगा Poco M2 Pro आपको चौदह हज़ार में भी मिलता है, ये सत्रह हज़ार वाला वेरिएंट है। चौदह हज़ार वाले वेरिएंट में आपको चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। तो रैम और स्टोरेज का फ़र्क है। तो मैं आपसे कहूँगा अगर आपका बजट कम है तो Poco M2 Pro सही है, लेकिन अगर आपका बजट सत्रह हज़ार का है तो मैं आपसे कहूँगा थोड़ा बजट बढ़ा के M31s खरीदिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा अगर आपका बजट सत्रह हज़ार के आसपास है। मुझे भी दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में सैमसंग ज़्यादा पसंद आया। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।